Hello dear student, good morning and स्वागत आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में कवर करेंगे यहाँ पर केमिस्ट्री, और केमिस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है एटॉमिक ऑर्बिट। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर परमाणु कक्षा से जितने भी यहाँ क्वेश्चन बने हैं railway group D, एनटीपीसी और उसके बाद एएलपी लोको पायलट में, तो फ्रेंड्स इसको हम कवर करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से हर बार प्रश्न बनते हैं जो रेलवे के एग्जाम होते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और उसके बाद अगर इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आप टेलीग्राम लिंक ज्वाइन के लिए वहाँ पर इसका पीडीएफ सेंड कर दिया जाएगा, आप इजीली वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और विथ डिटेल के साथ। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो फ्रेंड्स आज का पहला प्रश्न है, तो परमाणु कक्षा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं क्या होता है। तो परमाणु कक्षा यानी एटॉमिक ऑर्बिट में देखिए एक बोरबरी योजना थी, उसी के अनुसार क्या हुआ था कि एक परमाणु की विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगाने वाले इलेक्ट्रॉनों की जो मैक्सिमम नंबर होता है वो कितना होता है, maximum number two N square होता है। इसी के आधार पर यह चैप्टर पूरा बेस्ड है। और इसमें जो कक्षाएं होती हैं कौन कौन सी होती हैं, के, एल, एम, एन, ये चार सेल होते हैं, चार कोश, चार कक्षाएं होती हैं और इसी पर यह चैप्टर पूरी तरह से बेस्ट होता है। विश्वास मानिए आप वीडियो के एंड तक बने रहते हैं तो आपका यहाँ से एक भी डाउट नहीं रहेगा और पूरी तरह से यह चैप्टर कवर हो जाएगा और आप इजीली जो है एक से दो नंबर गेन कर लेंगे। तो देखिए आज का पहला प्रश्न है, कह रहा है कि किसी परमाणु के कक्षा में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या को किस सूत्र द्वारा दर्शाया जाता है। तो देखिए आप बोरबरी के नियम के अनुसार ही यह कक्षा कहती है या एटॉमिक ऑर्बिट कहता है कि किसी परमाणु की कक्षा में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की जो मैक्सिमम संख्या होती है वह कितनी होती है, टू एन स्क्वायर होती है, अभी हमने बताया है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, टू एन स्क्वायर, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो, यहाँ पर डी हो जाएगा, टू एन स्क्वायर। अब यहाँ पर जो एन का मान होता है, एन का मान क्या होता है, एन का मान होता है एक, दो, तीन और चार। ये यहाँ पर जो एन का मान होता है एक, दो, तीन, चार होता है। और जो हमारी जो कक्षाएं होती हैं के, एल, एम, एन, यानी जो के का मान होता है एक होता है, एल का मान होता है दो, एम का मान तीन और एन का मान जो होता है चार होता है। अब देखिए आगे के जैसे प्रश्न आप करते जाएंगे और जैसे वीडियो का एंड होता जाएगा, ठीक है, लास्ट तक आप पूरी अच्छी तरह से इसको सीख जाएंगे और इजीली जो एग्जाम में कर पाएंगे। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न कह रहा है कि यम कक्षा में शामिल हो सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होती है। तो अभी हमने बताया कि अधिकतम संख्या जो होती है इलेक्ट्रॉनों की टू एन स्क्वायर होती है और यहाँ पर यम कक्षा में पूछ रहा है, तो हमने कहा था कि के, एल एम एन, इस चीज़ को याद रखिएगा। और यहाँ पर आप सीरियल वाइज से याद रखिएगा, एक दो तीन चार, यानी यह एन का मान है। एन का मान क्या है, एक दो तीन चार, और जो ऊपर दी गई हैं कक्षाएं हैं एक के एल एम एन। अब जो वैल्यू आपसे पूछेगा बस एन के जगह वही पुट कर देना है। जैसे अगर के का मान पूछ लिया आप के की जगह एन के जगह एक रखिएगा, एल का मान अगर पूछे तो एन के जगह दो रखिएगा, एम कक्षा का मान पूछे तो एन की जगह तीन रखिएगा। इसी प्रकार एन का अगर पूछे तो एन के जगह चार रखिएगा। तो यहाँ पर हमसे क्या पूछा है, एम कक्षा में शामिल हो सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या पूछ रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, एन के जगह हमको तीन रखना पड़ेगा। तो जैसे ही आप तीन रखेंगे तो होता क्या है, टू एन स्क्वायर होता है, तो बराबर क्या हो जाएगा, दो गुणे एन स्क्वायर का मतलब हो गया तीन का वर्ग करेंगे, यानी तीन का वर्ग तीन गुणे तीन हो गया। तो तीन त्रिक का नौ दूनी अट्ठारह हो गया। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह। देखिए इस क्वेश्चन को हमने डिटेल से बता दिया, बाकी आगे जो क्वेश्चन आएगा उसको हम डायरेक्टली करेंगे। अगला क्वेश्चन है, देखिए इसको अच्छे से आप रिवीजन भी कर सकते हैं, टेलीग्राम पर इसका पीडीएफ दे दिया जाएगा, अच्छे से आप रिवीजन कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यम सतह में देखिए बीस आठ दो हज़ार अट्ठारह को शिफ्ट थर्ड में रिपीट हुआ है क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यम सेल में समायोजित किया जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या पूछ रहा है, तो हमने बोला कि यम में क्या होता है, यम में क्या होता है कि इसमें अधिकतम तीन इलेक्ट्रॉन रहते हैं। तो अब करना क्या पड़ेगा आपको, तीन त्रिक का नौ दूनी अट्ठारह, इतना दिमाग में आपको सेट करना रहेगा, ठीक है, कि टू एन स्क्वायर होता है, तो एन का मान क्या रखा है, एन का मान तीन, तीन का वर्ग करेंगे तीन त्रिक का नौ, और इसमें दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है कि पूछ रहा है कि देखिए 2018 में ग्रुप डी में पूछा भी क्वेश्चन है कि एन कोष में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या पूछ रहा है। तो अभी हमने बताया कि एन में के में अधिकतम कितने रह सकते हैं, एक, एम में, एल में दो, और एन एम में तीन और एन में चार। तो हमसे एन का मान पूछा है, तो एन का मान चार होता है, तो चार का वर्ग करेंगे, चार चौके सोलह, और सोलह का दो गुना कर देंगे तो सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, तो यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, कह रहा है एन कोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉन होंगे। अब देखिए यह जो है आरआरबी जेई में इसमें पूछा है 2019 में, यानी यही क्वेश्चन देखिए यहाँ पर 2018 ग्रुप डी में पूछा था, और यही क्वेश्चन दोबारा जो है 2019 में ग्रुप यहाँ पर आरआरबी जेई में भी पूछा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। जब एन का स्क्वायर करेंगे, एन का मान चार होता है, तो चार चौके सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, कह रहा है कि तीसरी कक्षा तीसरी कक्षा में सेल के रूप में निरूपित किया जा सकता है, यानी जो हमारे सेल होते हैं कौन कौन सेल होते हैं, के एल एम एन, ये क्या है, ये सेल है। तो कह रहा है कि तीसरी कक्षा, ये आपकी पहली कक्षा है, ये दूसरी कक्षा है, ये तीसरी कक्षा है, ये चौथी कक्षा है। तो हमसे तीसरी कक्षा के बारे में पूछ रहा है, तो तीसरी कक्षा क्या होती है, तीसरी कक्षा होती है यम होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हो जाएगा। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यम। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि तीसरे सेल में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या होती है। अब देखिए अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या हमने बोला था किसी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या टू एन स्क्वायर होती है, इसको आप याद रखिएगा, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अब एन का मान हमें पता है कि एन का मान तीन होता है, तीन का वर्ग करेंगे तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, नौ में दो का मल्टीप्लाई करेंगे नौ दूनी अट्ठारह, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है कि किसी परमाणु के के कोष में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या होगी। तो यहाँ पर के का पूछा है, तो हमने बोला था के में अधिकतम यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन होते हैं, फिर दो होते हैं, फिर तीन होते हैं, फिर चार होते हैं। तो टू एन स्क्वायर होता है, तो टू का ये बताइए एन का मान हमको एक रखना है, तो एन बराबर आप एक रखेंगे, एक का स्क्वायर करेंगे तब भी एक आएगा, एक गुणे दो करेंगे तो आपका क्या आएगा आंसर, दो आएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आशा करता हूँ आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, बाकी उसका हम रिप्लाई कर देंगे। अब यहाँ पर यम सेल के बारे में पूछ रहा है, यम सेल में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। विश्वास मानिए लास्ट तक वीडियो के एंड होते होते आपका यहाँ से एक सिंगल भी डाउट नहीं रहेगा, पूरा अच्छे से कवर हो जाएगा। तो यम क्लास में पूछा हमसे इलेक्ट्रॉनों में इलेक्ट्रॉनों को संयुक्त कर सकता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि क्या होता है एक दो तीन चार, यानी के एल एम। अब यम का मान हमको तीन मिल गया है, तीन का वर्ग करेंगे तीन त्रिक का नौ, नौ का यहाँ पर डबल कर देंगे, नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर यहाँ पर देखिए यम का पूछा है, देखिए यह क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हुआ है, देखिए 2018 में ग्रुप डी में पूछा है, शिफ्ट थर्ड में, फिर उसके बाद यह शिफ्ट थर्ड सेकंड में पूछा गया है, फिर यहाँ पर शिफ्ट फर्स्ट में पूछा गया है, यानी घुमा फिरा के देखेंगे आप अगर इस फार्मूले को याद रखे हैं टू एन स्क्वायर को, और उसके बाद यहाँ पर कक्षाएं हैं के एल एम एन और एन का मान आपको पता है एक दो तीन चार होता है, तो आप कोई भी क्वेश्चन यहाँ से इजीली कर जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, कह रहा कि एक तत्व की परमाणु संख्या तेरह है, तो इस तत्व में कितने सेल होते हैं।
कह रहा है किसी तत्व में परमाणु संख्या जो है तेरह है, तो उसके बाद इस तत्व में कितने सेल होते हैं? तो देखिए परमाणु संख्या तेरह किसका होता है? तो परमाणु संख्या तेरह आप सभी को पता है कि एल्यूमिनियम का होता है। किसका होता है? एल्यूमिनियम का होता है। अगर इसका आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो कितना हो जाएगा? पहले कोष में दो अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने रख सकते हैं? दो रह सकते हैं। फिर उसके बाद कितने रह सकते हैं? आठ रह सकते हैं, ठीक है। फिर तीसरे वाले में कितना? आठ दो दस हो गया, यानी तीन ही रह सकता है। फिर आगे जो है के एल एम, एम में क्या है कि जब जैसे अधिकतम कितने रह सकते हैं? तीन रह सकते हैं, तो आठ दो दस तीन तेरह हो गया हमारा, कंप्लीट हो गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि ऊर्जा के चतुर्थ स्तर में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है? तो देखिए अधिकतम क्या, दो, आठ, अट्ठारह, बत्तीस, ठीक है। तो अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? अधिकतम बत्तीस इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी एक सेल में कह रहा किसी एक सेल में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या का सूत्र जो है किस पर निर्भर करता है? तो इसका जो है सूत्र जो है टू एन स्क्वायर होता है, यही कहने का मीन्स है। तो इसका अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या का सूत्र क्या होता है? टू एन स्क्वायर होता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है एक कोष में मौजूद अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो यह अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होती है टू एन स्क्वायर होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन पे आज का है, और इसी के साथ यह चैप्टर पूरी तरह से कवर हो जाएगा। इससे आपका सिंगल भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। विश्वास मानिए, इसको वीडियो को एक से दो बार देख लेते हैं और पीडीएफ जो मैं भेज दूंगा टेलीग्राम पर उसको आप रिवाइज कर लेते हैं, तो यहाँ से आपका एक से दो नंबर कन्फर्म हो जाएगा। तो कह रहा है कि एक कोष में मौजूद इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या किस सूत्र द्वारा ज्ञात की जा सकती है? तो अधिकतम इलेक्ट्रॉन जब पूछे तो हमेशा आपको याद रखना टू एन स्क्वायर ही होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Friends, video का एंड होते ही हम एक क्वेश्चन और बता रहे हैं आपको, आप इसको समरी को याद रखिएगा। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए, पहली बात तो आप याद रखिएगा टू एन स्क्वायर अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है। दूसरा पॉइंट याद रखिएगा, यहाँ पर जो सेल होते हैं यानी के एल एम एन, और यहाँ पर जो एन बराबर होता है टू एन स्क्वायर में, यहाँ पर एन का मान एक, दो, तीन और चार होता है। जो भी आपसे पूछे आप इजीली निकाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त में जरूर शेयर करें। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर करें। अगर आप Railway group D की तैयारी करना चाहते हैं और उसके बाद यहाँ पर, क्योंकि Railway group D के अकॉर्डिंग यहाँ पर साइंस के हर एक पार्ट को कवर कराया जा रहा है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।